दोस्तों आज के वीडियो में बात करने वाड़ हैं क्रेडिट कार्ड में मिनिममम अमांट ड्यू पेमेंट क्या होता है क्या इस पेमेंट को करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए क्या इस मिनिममम ड्यू पेमेंट को करने से फाइदा होगा या फिर नुकसान होगा आज की वीडियो में इसके बारे में complete details में आपको जानकरी मिल जाएगी तो चले वीडियो स्टार्ट करते हैं मैं हूँ दर्मराम आप देखते हैं विसाल डिजिटल प्लेटफोर्म तो प्रिंट्स जानते हैं यह minimum amount due payment क्या होता है और बेंग जित्ते सभी statement आपको mail करती है या बैशती है सभी में यह payment क्यों रहता है तो इसके complete जानकरी में बात करते हैं तो दोस्तों credit card में minimum amount का मतलब होता है कि आपके credit card का जितना भी outstanding bill होता है उसका 5% का हिस्सा होता है यानि कि आपके credit card का जो outstanding bill है वो 10,000 का है तो उसका 5% का मतलब है कि आपका 500 रुपए यानि कि आपका जो minimum amount आएगा वो 500 रुपए का आएगा तो इसको पे आप कर सकते हैं वैसे इसको पे करने से आपको यह हो जाता है कि जो बाकी जो amount है उस पे आपको charges नहीं लगेगा यानि कि आपका जो बा time rate मिल जाता है जिस पर आपको सिरफ interest ही देना होता है तो friends बात करते हैं कि आखिर bank आपको minimum due payment का जो बेलें से वो आपको देता क्यों है तो friends जैसे कि bank को भी पता है किसी महिने में किसी कारण से अगर सामने वाले बंदे के पास मानलोग payment नहीं है तो ऐसे में वो क्या कर सकत है यानि कि payment नहीं करेगा तो इसलिए आपको minimum amount का payment दिया जाता है कि इसको pay कर देते हैं आप तो आपका जो amount है उसको आप अगले महिने के लिए payment कर सकते हैं यानि कि उस पर आपको किसी तरह का hidden charges नहीं दिया जाएगा उस पर शिरफ आपको एक interest ही दिया जाएगा जो interest होगा और वो आराम से आप next month में आप payment कर सकते हैं अब बात करते हैं minimum payment करने से क्या फाइदा होता है या फिर नुकसन होता है तो फाइदा की बात की जाए तो फाइदा आपको यह होता है कि minimum amount pay करने से आपका एक तो single score है वो खराब नहीं होगा यानि कि उस पर किसी तरह का कोई effect नहीं पड़ेगा और आपको जो payment करने का जो charges है यानि कि जो आप late payment कर रहे हैं उस पर आपको hidden charges से आप बस सकते हैं यानि कि यह आपको दो फाइदा यहां पर मिल जाते हैं नुकसन की अगर बात करी जाए तो नुकसन आपको यह होता है कि credit card पर आपको जो भी offers वग grade के offer या फिर limit increase के offer या फिर बाकी किसी तरह के loan वगेरा के offer तो वह आपके card पर नहीं दिये जाएंगे तो नुकसान इसमें यह हो सकता है तो इस चीज का भी आपको अपने हिसाफ से manage के हिसाफ से आपको रखना है यानि कि आपके पास payment है वो आपको लगता है कि 2-3 महीना नहीं हो पाएगा तो आप सकते हैं जिसका आप आसनी कर सकते हैं अगर हार आने वाला है पेमेंट तो आप उसको इंट्रेस्ट के साथ प्या कर सकते हैं दूसरा इसमें नुक्सान यह होता है कि आपको जो क्रेडिट प्रेट लिमिट मिलती है 45-50 डेट की वह फिर आपको नहीं मिलेगी क्योंकि वहां पे आपको इंट्रेस्ट देना होगा तो वह क्रे पर सेस्ट इसतररण की आपको मिल में की यहन्ट की जाती है तो आपका जो भी आउटर इस्टेंडिंक होगा उसमें जो 5% बिल के वो आहेगा तो इसका भी आयो क्यों आपको पूरा करना होगा साथ में तो इसका भी आक ज्यान रखना होगा एक मैंड Time the aなんです डेना पड़ेगा तो कहले एन तंधाफी câb यहाँ रखोटीय लगेगा तो इसका अब stick आपको खास ब्राउड से ज्यान सब्सक्तु आपने सब्सक्राइख कर दिया का शसी यह एंद पघंट लगेगा तो दोस्त ळिस प्रेडिए कर्ड कर मिनिमूंत पे की जानकारी वीडियो आपको पसंद लगी तो इस वीडियो को ज़रू से लाइक करें चैनल पर पहले बार आएं तो इस चैनल को ज़रू से सब्सक्राइब करें और हमारी फाइने से रेलेटेड नहीं नहीं जानकारी के लिए भी आप चैनल को सब्सक्राइब करके रख सक करते हैं आज के लिए बस इतने मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए जय इंद